यह वीडियो मैथमेटिक्स का है और लेटरल 21 की बारे में हम आपके कर रहे हैं सबसे पहले करेंगे और जैसा कि हम बता रहे हैं कि सबको परिशान करता है इसके पीछे रीजन है क्यों परिशान करता है वह या करके आते हैं या फिर जो बचे 12 करके भी आते हैं उसका 12 में उतना अच्छा मैस नहीं रहा वहाएटी लेवल का मैध नहीं पड़ता है तो मतलब उसका मतलब यह कह सकतें की मैट तो वैसे वह हैं अग उस को कवर करना बदा ही मुश्किल होता है नेकिन नहीं होगा मुझ्कखिल अ तो बना संची से समझते हैं, बिल्कुल मुझ्किल नहीं होगा, समझना ध्यान से, साथ सक्षन हो, मैथ में हमारे पात साथ टॉपिक है, ठीक न, साथ टॉपिक तुम्हारे जुबान पर रट्टा होना चाहिए, सिंपल बात यादग न, सा के वाद होता है IC integral calculus उसके बाद अगला टॉपिक है D इसको हम लोग कहते है differential equation मैं सब बताऊंगा आराम से differential equation उसके बाद हमारा हो गया VC vector calculus ठीक ना vector calculus हो गया और उसके बाद एक topic हमारा है जिसमें हम लोग linear algebra कह सकते है linear algebra जिसमें matrix determinant आते हैं ठीक ना matrix and determinant और एक सबसे लास्ट टॉपिक होता है जिसको हम लोग कहते हैं fourier series क्या सकते है fs fourier series क्या सकते हैं अब देखो ध्यान से समझना यह तो टॉपिक हो गया लेकिन ध्यान से समझना कि इसको परने के लिए तुम्हें इंट्ग्रला अप्ना परे गागा अगर इं अपना ँपना ओगा तुम्हेंreck छोड देते हैं तो छोड चोड़के तो पुझान त्राद नहीं है दोस्त चोगने छोदने पढ़ते तुम्हें पढ़ना परेगहा अब देखो integral approach क्या करते हैं यह देखो यह बिल्कुल एक अलग है इसको इस सबसे मत add करो तो इसको पढ़ने का एक अलग approach है जो मैं बता रहा हूँ इसमें भी दो टॉपिक आज गया है माल लेते हैं एक हो गया two-dimensional और एक हो गया three-dimensional ठीक ना तो basically हमारे syllabus में three-dimensional ज्यादा है लेकिन हम बात करेंगे 2D पर भी बात करेंगे ऐसे नहीं 3D आप नहीं पर सकते हो अब चलो इसके बाद यह topic जो है वो बड़ा important है डी जो हो differential equation वो ब और integral calculus तुम्हें आ जाएगा तो तुम differential equation आसानी से पढ़ सकते हो और जब तुम differential equation तुम्हें आ जाएगा तुम vector calculus पढ़ सकते हो यह तो बहुत ही बच्चा वाला topic है matrix determinants मैं तुम्हें बहुत आराम से करवा दूंगा tension मत लेना लेकिन तुम्हें अभी क्या करना है मेरे lecture आने से पहले मेरे वीडियो आने से पहले तुम्हें क्या करना और फूरियर सेरीज का कोई टेंसने कुछ formula है formula याद कर लेना है बात खतम देखो मैं जो lecture दूंगा उससे पहले तुम्हें क्या करना है समझना क्योंकि तुम्हारा main motive यह नहीं है कि भाई मेरे पास आके तुम हम आपके student है यह तुम्हारा main motive नहीं है और मेरा भी main motive यह नहीं है कि भाई मेरे को सब्सक्राइबर दे दो सब्सक्राइबर दे दो no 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 not at all and मेरे को यह भी नहीं चाहिए कि मेरे को YouTube चैनल बहुत लंबा चौरा करना है I am here just only for you and it's your responsibility कि जो मैं कह रहा हूं वो करो ओके पहल काम है calculus इसका पढ़ जाना जिसमें 11 में तुम्हें differentiation मिलेगा ठीक ना और 12 के 11 के book में differentiation मिलेगा ठीक ना इस दोनों को जब पढ़ जाओगे तो 12 के book में ही differential equation मिलेगा यह तुम्हारा पहला काम है इसको complete करो और बहुत ही basic complete करो अभी syllabus में मत देखना तुम्हें इसको पढ़ यह जरूरी है इसके पढ़ने से इंटरेंस का question नहीं बनेगा लेकिन फिर भी यह जरूरी है क्योंकि यह नहीं पर होगे तो इंटरेंस का question ही नहीं बनेगा यह base है so you must need to understand what's your base you must need to uplift your base because on the base on the you know ना जो रूट होते है किसी भी चीज का उसी के उपर में च्छत बनते हैं तो रूट तुम बनाओगे calculus 11-12 से परोगे धेर सारा वीडियो लेक्चर एवलेबल है यूट्यूब पे जो कि 11-12 का mathematics पर हाया हुआ है ठीक ना मैं तुम्हारा यह काम हो गया math के लिए पहला काम दूसरा यह first काम हो गया second काम जो होगा वो तुम्हारा क्या होगा उसमें त solid geometry भी है 11 class में सालीड step 11 class में है जिसमें the color cottage कार्टीजन प्रोडक की बात करता है उसके बाद पारा अबोला की बात करता है पार बोला इप अहरा व्ला awareness area in सब की बात करता है तो यह सारा चीज् reward तुम्हें विसक्त को ए creeping का फोचन आथै स्ट्रेट लेन का 3-4 इकोईशन होता है जैसे कि वाई इस इकल टू-MX-C प्लस-C कैसा बनेगा वाई इस इकल टू-MX-C कुछ इस तरीके से होगा अगर वाई इस इकल टू एमेक्स लिख रहे हैं तो हमारा लीटा बनेगा ठीक ना लीटा पेराबोला थिक ना यू करके फिर नीचे वला है पर बोला इस बहुत सारा होता है लोग गया लैपस में तुम्हारा क्या होगा यह हमारा मेजर एक्सिस आता है यहां पे सेंट्राइड हुआ फिर इसके बात ये सारा तुम्हें पढ़ना है एलेवन के बुक में ये सब होगा पहले तो ये बेसिक जब तुम्हारा क्लिर हो जाएगा ठीक जब तुम्हारा ये दो चीज हो गया तब तुम उसी 11 ये 12 के बुक में तुम्हें मिलेगा matrix और डिटर्मिनार्द्स देखना, मेिट्रिक्स और डिटर्मिनार्ड्स बस तुम्हारा इतना काम है कि यह तीन टॉपिक मैंने बताया calculus, जिसमें कि तुम्हारा integration, differentiation और differential equation तीन चीज हो गया calculus में दूसरा topic तुम्हारा हो गया क्या solid geometry में तुम्हें उपलटना है और solid geometry में तुम्हें यह equation सब जो है वो equation complete कर लेना है और तीसरा काम metrics और determinants तुम्हें पढ़ लेना है यह तीन काम तुम within 10 दिन से 15 दिन 15 दिन के अंदर 15 days target रखो तुम्हारा target है कि 15 दिन में यह सारा काम complete करना है math का यह basic काम दिन रात एक कर दो लेकिन यह काम कर लो क्योंकि यह हो जाएगा ने एक बार तब जब हम उपर में इसके यह हमारा base हो जाएगा लोग बात करते हैं कि हमारा यह base बन जाएगा अगर तुम्हें 15 दिन में यह base complete कर लेता कर लोगे तो मैं तुम्हें approach बताऊंगा कि कैसे हमें इसके ऊपर हमें थोरा थोरा करके building बनाना है और exam आते आते तुम्हारा पूरा preparation इंटिग्रल एप्रोच में तुम्हारा पूरा preparation हो जाएगा और तुम math से डरोगे नहीं ठीक न और कोई बच्चा अगर बोलता है math हम छोड़ देते तो math मत छोड़ो क्योंकि देखो math में अगर 3-4 question भी हम हल कर देते हैं तो enough है तो mechanics के भरोसे result नहीं तै कर सकते हो कि भाईया सिर्फ mechanics पढ़के हम result ले हैंगे English qualify है इस बात को याद रखना कि English से सिर्फ qualify होता है और math और mechanics से ही result बनते हैं तो दोनों को तुम्हें equally पढ़ना परेगा जिस तरीके से math का basic मैंने इस lecture में बताया कि भया math का basic तुम्हें कर लेना है अपने से अभी उससी तरीके से हम तुम्हें next वीडियो में mechanics का basic क इतना अच्छा आता है तो इसलिए best wishes तुम सबको जितना मैंने बताया उसको complete करो और टेंसन मत लेना exam हो जागा और math को मत छोड़ना अच्छ बहुत important subject है math ठीक ना तो अब देखते है next video में मिलते है thank you bye bye